नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब। मैं हूँ अनिंद्यो चक्रवर्ती। आपने अगर इस थंबनेल को देखकर इस वीडियो पर क्लिक किया है तो आप सोच रहे होंगे कि दिल्ली के दंगों के साथ इकोनॉमी यानी रोटी, कपड़ा, मकान, नौकरी, कारोबार, धंधा, इन सब का क्या कनेक्शन है? जी हाँ, कनेक्शन है और इसी कनेक्शन का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। आपने देखा होगा दंगे में जो मरते हैं ज़्यादातर गरीब लोग होते हैं, सब नहीं, ज़्यादातर। आपने कभी सुना है क्या कि बड़े-बड़े पॉश कॉलोनियों में दंगे हुए हैं? कभी सुना है कोई सेठ का बेटा अपनी ऑडी गाड़ी छोड़कर डंडा लेकर भीड़ के साथ सड़क पर उतरता है धर्म की रक्षा करने के लिए? ज़्यादा से ज़्यादा वो ट्विटर पर, फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर पोस्ट डालता है, कहता है जो हुआ अच्छा हुआ, इन लोगों को तो सबक सिखाना ही चाहिए था। दंगाई जो सड़क पर लोगों को मारने उतरते हैं और खुद भी मरते हैं, ज़्यादातर गरीब होते हैं और इनमें से बहुत लोग बेरोजगार होते हैं। दंगा जो भड़काते हैं वो या तो छुटभैये नेता या क्रिमिनल कनेक्शन वाले लोग होते हैं और ऊपर से, मतलब इन छोटे नेताओं के भी ऊपर जो ये पूरे कठपुतली के खेल को रचाने वाले लोग होते हैं, जो दंगे होते हुए देखकर मज़े लेते हैं, वो सब बड़े नेता या सेठ लोग होते हैं। दंगाई इस खेल के सिर्फ प्यादे हैं। इस बार के दंगों में जो दंगाई शामिल हैं उनकी बात करते हैं। मैंने कुछ पत्रकारों से बात की जिन्होंने इन दंगों को ग्राउंड से कवर किया है, अपने आंखों से दंगाई भीड़ को देखा है, कुछ को दंगाइयों ने पीटा भी है। उनमें से एक ने मुझे बताया कि ये दंगाई ज़्यादातर 20 से 30 साल के बीच के उम्र के हैं, मतलब यंग लोग। मेरे दोस्त एनडीटीवी के सौरभ शुक्ला, जिनको दंगाइयों ने पीटा भी, उन्होंने मुझे बताया कि जो उनके आसपास थे उनसे शराब की बू आ रही थी। इनमें से ज़रूर बहुत लोग बेरोज़गार होंगे, काम ढूंढ रहे होंगे जिनको काम नहीं मिला होगा, क्योंकि जो लोग दिहाड़ी पर काम करते हैं वो उन दिनों भी काम पर जाने की कोशिश कर रहे थे। और बहुत लोग जो दंगों में घायल हुए हैं या मारे भी गए हैं वो अपने काम से घर लौटते वक्त दंगाइयों के चपेट में आ गए। दिल्ली में वैसे बेरोज़गार युवाओं की कमी नहीं है। आ, सरकारी डेटा तो मोदी सरकार ने गोल कर ही दिया है, इसलिए हम देश के सबसे बड़े प्राइवेट डेटा कंपनी सीएमआई के आंकड़े ले लेते हैं। नंबर चौंका देने वाले हैं। दिल्ली में 20 से 24 साल के लगभग 15 लाख पुरुष हैं, उनमें से लगभग 7 लाख या तो पढ़ाई कर रहे हैं या किसी कारणवश काम नहीं कर रहे हैं। बाकी रहे 8 लाख। इन 8 लाख में से लगभग आधे पुरुषों को काम नहीं मिला है, वो बेरोजगार हैं। मतलब अगर 10 दोस्त हैं जो काम साथ में ढूंढ रहे हैं, उनमें से 5 को काम नहीं मिला है। अगर हम 20 से 29 साल के युवा पुरुष को ले ले तो 30 परसेंट यानी 10 में से तीन बेरोजगार हैं। अब यंग महिलाओं का डेटा देखते हैं। 20 से 24 साल के महिलाओं में लगभग 4 लाख काम करना चाहते हैं और उनमें से 3 लाख से ज़्यादा बेरोजगार हैं। मतलब चार में से तीन बेरोजगार। 20 से उनतीस साल की महिलाओं को ले लें तो इस एज ग्रुप में तीन में से दो महिलाएँ बेरोजगार हैं। पुरुष और महिला जोड़ ले तो दिल्ली में लगभग 25 लाख लोग काम करना चाहते हैं, उनमें से लगभग 10 लाख के पास काम नहीं है। 10 लाख ऐसे नौजवान हैं जो काम ढूंढ रहे हैं, काम करना चाहते हैं, लेकिन उनको काम नहीं मिल रहा है। घर में ताने सुनते हैं, पिताजी कहते हैं कोई काम छोटा नहीं होता बेटा, तू ऑफिस की नौकरी छोड़ ढूंढना छोड़, ओला उबर चला ले या जोमाटो या अमेज़ॉन है, इनकी डिलीवरी का काम ले ले। घर में रहना ही झंझट की बात हो जाती है इन लड़कों के लिए। कहीं बाहर जाकर क्रिकेट खेलना, दोस्तों के साथ इधर उधर घूमना, टिकटॉक वीडियो बनाना, डेटा सस्ता है तो यूट्यूब देखना, और हाँ व्हाट्सएप पर चुटकुले, मीम वगैरह शेयर करने में ही दिन इनका गुजर जाता है। खाली टाइम है तो थोड़ी बहुत बॉडी बिल्डिंग, डोले शोले ये सब भी हो जाता है। और मन में हर वक्त एक गुस्सा रहता है, सीने में एक जलन, कभी भी किसी पर फूट पड़े। इस गुस्से की आग में घी डालना बहुत ही आसान है। नॉर्थ ईस्ट दिल्ली जहाँ दंगे हुए हैं, उसका आर्थिक चेहरा बाकी दिल्ली से थोड़ा अलग है। मेरे दोस्त एनडीटीवी के रवीश कुमार, जिन्होंने यहाँ की काफ़ी रिपोर्टिंग की है, उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ रेडीमेड गारमेंट्स का काम ज़्यादा है। घर घर में छोटे छोटे कारखाने हैं, 20-25 लोग काम करते हैं, कोई कटिंग करता है, कोई सिलाई करता है, तो कोई बटन लगाता है। उसके बाद वॉशिंग के लोग होते हैं, पैकिंग करने वाले कर्मी होते हैं। कुछ कारखाने चार चार मंजिला घरों में बने हुए हैं, जहाँ 40 से 50 लोग डेली काम करते हैं। ऐसे यहाँ पर 500 से 700 कारखाने हैं। उनमें से बहुत सारे कारखानों के मालिक मुस्लिम हैं और बहुत मजदूर भी मुस्लिम हैं। इसी एरिया में बड़ा रेडीमेड गारमेंट का मार्केट है, जहाँ से देश के कोने कोने तक माल जाता है। साथ में बड़ा टायर और स्पेयर पार्ट्स का भी मार्केट है गोकुलपुरी में, जिसको दंगाई ने जला दिया है। यहाँ पर भी बहुत सारे मुस्लिम लोगों के दुकान और वर्कशॉप है। साथ में क्राइम भी यहाँ एक बड़ा धंधा है। मेरे दोस्त एनडीटीवी के रिपोर्टर मुकेश सिंह सेंगर ने मुझे बताया कि इस एरिया में बहुत सारे गैंग हैं जो छीना झपटी, लूट मार, हफ्ता वसूली का काम करते हैं। यहाँ के दो नामी गिरामी गैंग हैं, नासिर गैंग और दूसरी तरफ छेनू गैंग। इधर मर्डर भी दिल्ली के बाकी जगहों की तुलना में ज़्यादा होता है। और ये कोई चाकू छुरा वाला मर्डर नहीं है भाई साहब, ये सौ सौ राउंड गोली चलाकर, जैसे फिल्मों में गैंग वॉर होता है, उसी टाइप का मर्डर इस एरिया में बहुत होता है। क्राइम ज़्यादा होने के कारण इस एरिया में बहुत सारी अवैध हथियार हैं, इसलिए ज़्यादातर जो इन दंगों में घायल हुए हैं वो गोली लगने से घायल हुए हैं।
ऐसे माहौल में जहाँ कुछ लोगों की तरक्की हो रही है, कुछ लोगों के पास रेगुलर रोजगार है और दूसरी तरफ लाखों नौजवान बेरोजगार घूम रहे हैं या किसी क्रिमिनल गैंग के साथ जुड़े हैं, किसी भी बात पर लोग भड़क सकते हैं, झड़पें हो सकती है, सर फूट सकता है, गोलियां चल सकती है। और यहाँ से हिंदू मुस्लिम दंगे तक पहुँचना ज़्यादा मुश्किल नहीं है, क्योंकि एक तरफ अगर हिंदुओं को झूठा घोल पिलाया जा रहा है कि ये मुसलमान घुसपैठिए हैं, चार चार शादियां करते हैं, दस दस बच्चे पैदा करते हैं और आपकी नौकरी छीन रहे हैं, जो कि सरासर झूठ है, तो दूसरी तरफ मुस्लिम युवाओं को भी डर है कि CAA_NRC जैसे कानूनों से उनसे इस देश में रहने का हक छीन लिया जाएगा। तो जब वो सीएए के खिलाफ धरने पर बैठते हैं तो हिंदू युवाओं के दिल में उनके लिए कोई सहानुभूति नहीं बल्कि गुस्सा पैदा होता है। और इस गुस्से को और भड़काना, इसमें और भी आग लगाना किसी भी नेता के लिए बहुत आसान काम है, क्योंकि आग लगाकर नेता तो कट लेते हैं अपने आलीशान बंगले में चैन की नींद सोने, पीछे धर्म के नाम पर बलि चढ़ने के लिए अपने बेरोजगार प्यादों को छोड़ जाते हैं। वो मरे या जिए, नेता और सेठ का उससे क्या लेना देना।